आमतौर पर कन्हान नदी का पानी मटमैला दिखता है, लेकिन शनिवार की सुबह से ही नदी में बहने वाले पानी का रंग दूधिया नजर आने लगा। इससे स्थानीय नागरिकों में शंका निर्माण हुई और उन्होंने इसकी जानकारी कन्हान जल शुद्धिकरण केंद्र के अधिकारियों को दी। जांच के बाद पता चला कि खापरखेड़ा थर्मल पावर प्लांट के वारेगांव स्थित ऐश बैंड से फ्लाई ऐश का रिसाव हो रहा है। उसके बाद कन्हान नदी की पंपिंग को अस्थायी तौर पर बंद कर दिया गया। इससे शहर के उत्तर और पूर्व के दो दर्जन से अधिक पानी टंकी में जलापूर्ति प्रभावित हुई। रविवार को भी संबंधित पानी टंकियों से जलापूर्ति बाधित होने के आसार बताए जा रहे हैं। कन्हान नदी में बहकर पहुंची फ्लाई ऐश की वजह से पानी का रंग दूधिया हुआ, वहीं महाजेनको के दावों की पोल खुली। फ्लाई ऐश की पाइपलाइन में रिसाव की वजह से ये स्थिति बनने की बात कही जा रही है। अक्सर महाजेनको इस बात से इनकार करता है कि कन्हान नदी में उनके ऐश बैंड से फ्लाई ऐश पहुंचती है, लेकिन आज उनके दावों की पोल खुल गई। राख मिश्रित पानी पीने से कई असाध्य बीमारी होने की आशंका होती है। उस पर से फसल के लिए भी ये पानी घातक है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार ऐश बैंड से राख का रिसाव को अधिकारी तकनीकी कारण बता रहे हैं। कन्हान नदी पर बने जल शुद्धिकरण केंद्र में कीचड़युक्त मटमैले पानी को शुद्ध कर पीने योग्य बनाने की क्षमता है, लेकिन नदी के पानी में मिले फ्लाई ऐश को यहाँ शुद्ध नहीं किया जा सकता। कन्हान जल शुद्धिकरण केंद्र की क्षमता 210 एमएलडी पानी रोजाना की है। इससे पूर्व और उत्तर Nagpur की पानी टंकियों में जलापूर्ति की जाती है। फ्लाई ऐश का रिसाव होने की वजह से आसीनगर, लकड़गंज, सतरंजीपुरा, नेहरू नगर जोन की 28 पानी टंकियों से जलापूर्ति प्रभावित हुई। संबंधित पानी टंकियों से रविवार को भी जलापूर्ति नहीं हो पाएगी। जल प्रदाय से जुड़े अधिकारियों ने जानकारी दी। इसी वजह से नदी के दाएं हिस्से के पंप से पानी की पंपिंग को तत्काल बंद कर दिया गया। इसकी वजह से शनिवार की शाम पाँच बजे तक कन्हान जल शुद्धिकरण केंद्र को आधी क्षमता से ही संचालित किया गया। जब तक नदी के पानी से राख बहकर आगे नहीं चली जाती, तब तक पानी की पंपिंग नहीं हो सकती। फ्लाई ऐश के मिलने से पानी जहरीला हो जाता है, उसे शुद्ध नहीं किया जा सकता। जानकारों के अनुसार राख मिले पानी में आर्सेनिक की मात्रा अधिक होती है।